Hello everyone, welcome back to YouTube channel of Vertex DBG Education. This is your tutor Ikra Fatima here and today I'm going to discuss about industrial pollution and environmental degradation. आज के इस टॉपिक में हम पढ़ेंगे कि Industrial Pollution की वजह से कैसे एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, नए हैं, तो हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आप हमारे नए वीडियोस, नए अपडेट्स मिस ना कर सकें। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Industrial Pollution and environmental degradation, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ही अच्छे से हमें पढ़ना है कि Industrial Pollution के बढ़ने से हमारे एनवायरनमेंट पे क्या इफेक्ट पड़ा है, जिसके कारण ग्रीन हाउस इफेक्ट हुआ जो क्या कर रहा है, ग्लोबल वार्मिंग को तेजी से बढ़ा रहा है। तो ये सब डिस्कस करेंगे। तो the increase in pollution of land and water, अब ये जो Industrial Pollution है वो कैसे बढ़ा, तो पॉल्यूशन ऑफ लैंड के कारण, वाटर, एयर, नॉइज, ये सारी चीजों की वजह से इंक्रीज होने की वजह से क्या होता है, डिग्रेडेशन ऑफ एनवायरनमेंट होता है, यानी एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है जो इंडस्ट्रीज ने काउज किया है और हमें इसे, हम इसे अनदेखा नहीं कर सकते, यानी कि Industrial Pollution को हम अनदेखा नहीं कर सकते हैं। उसके कारण क्या हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग तेजी से बढ़ रहा है, हाँ, बहुत सारा प्रॉब्लम आ रहा है, डिजीजेस बढ़ रही है, एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन हो रहा है, इन सारी चीज़ों को हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। तो industries are responsible for four types of pollution. अब इंडस्ट्रीज पॉल्यूशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो कौन से पॉल्यूशन, तो एयर, वाटर, लैंड, नॉइज, ये चार तरह के हैं, ठीक है। अब इन्हें देखते हैं कि the polluting industries also include thermal power plants. Thermal power plants जो है वो भी Industrial Pollution में शामिल हो सकता है, क्योंकि हम इलेक्ट्रिसिटी जो जनरेट करते हैं तो वो हम कैसे जनरेट करते हैं, इन सब चीजों के थ्रू ही जनरेट करते हैं ना। अब पहला देखते हैं एयर पॉल्यूशन क्या है। ये जो है presence of high proportion of undesirable gases, ये जो हवा में जो गैसेस <coughs> हमें दिखाई देती है, स्मोक्स, उनके कारण क्या हो सबसे ज्यादा होता है एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, यानी एयर पॉल्यूशन होता है, such as sulphur dioxide and carbon monoxide. ये जो सल्फर डाइऑक्साइड है और ये जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये इतनी जहरीली गैस होती है कि हवा में हमारे एनवायरनमेंट को, प्लांट्स को, ट्रीज को, एज वेल एज ह्यूमंस बहुत ही गंदे तरीके से अफेक्ट करती है, ठीक है। अनडिजायरेबल गैसेस होती है, हाईली केमिकल। अब देखो, अब जो एयरबोर्न पर्टिकुलेट मटेरियल्स होते हैं, यानी कि जो जरासीम्स होते हैं, जैसे contain both solid and liquid particle, जो dust, sprays, mist and smokes, इनके कारण भी एयर पॉल्यूशन होता है, ठीक है। Smoke is emitted by chemical and paper factories. अब ये देखते हैं स्मोक कहाँ से आता है, तो ये पेपर फैक्ट्रीज से आता है, किसी चीज को जलाने से जो धुआं निकलती है वहां से आता है। Brick kilns, refineries and smelting plants and burning of fossil fuels in big and small factories.
that ignore pollution norms. ये सारे जगह से आते हैं। हम फॉसिल फ्यूल्स को जलाते हैं, ट्रीज को जलाते हैं, प्लांट्स को जलाते हैं, पेपर्स को जलाते हैं, कुछ भी अगर हम जलाते हैं उसे जो गैसेस निकलती हैं हवा में जो आती हैं, वो उससे क्या होता है, धुआं निकलता है, स्मोक एयर पॉल्यूशन काउज करता है। टॉक्सिक गैस लीक्स, गैस के लीक करने से can be very hazardous with long term effects. अब जो गैसेस हैं वो लीक कर रही है हवा में, बाहर में, वो गैसेस भी तो केमिकल्स से बनी हुई होती है, बहुत ही हार्मफुल होती है, हमारे अंदर के इंटरनल ऑर्गन्स को डैमेज कर सकती हैं और नई नई तरह की बीमारी आ सकती है, जिसके कारण क्या होता है, air pollution adversely affects human health. ये human health as well as animals, plants, buildings and atmosphere as whole, यानी कि पूरे अर्थ, यूनिवर्स, ए सॉरी अर्थ को क्या कर सकती है, डिस्ट्रॉय कर सकती है, एटमॉस्फेयर को पूरे क्या कर सकती है, डिस्ट्रॉय कर सकती है। ये हवा जो है, हवा कहाँ से कहाँ चली जाती है और इसके थ्रू ही कितने सारे गैसेस फॉर्म्स में क्या होते हैं, अंदर आते हैं। अब क्या है वाटर पॉल्यूशन। ये जो वाटर पॉल्यूशन है ये भी अब पानी का, एक तो हमने हवा का देख लिया, हवा में कैसे हार्मफुल गैसेस हमारे, हमें इफेक्ट करते हैं, वैसे ही अब पानी से भी हम कैसे इफेक्ट, हवा से इफेक्ट होते हैं हार्मफुल गैसेस के कारण, केमिकल्स के लीक होने के कारण, यानी टॉक्सिक गैसेस के लीक होने के कारण, अ, किसी चीज़ को जलाने के कारण, हवा में, अ, स्मोक के कारण, डस्ट के कारण, और क्या है, बहुत सारी चीज़ें हैं, उन सभी के कारण हम क्या होते हैं, अफेक्ट होते हैं, यानी हमारा इंटरनल ऑर्गन्स अफेक्ट होता है। वैसे ही वाटर पॉल्यूशन, पानी के वजह से भी, पानी में भी अगर हम कोई चीज़ छोड़ेंगे उससे भी हम अफेक्ट हो सकते हैं। कैसे? तो caused by organic and inorganic waste materials and effluents, effluents charge into rivers. अब जो हार्मफुल मटेरियल्स होगा, वेस्ट होगा, ऑर्गेनिक हो या इनऑर्गेनिक हो, इंडस्ट्रीज उसे क्या कर सके, पानी में जाकर बहा देते हैं। हॉस्पिटल्स, इंडस्ट्रीज, कारखाने, ये सबसे निकली हुई जो केमिकल्स वगैरह होते हैं, जो सब्सटेंस वेस्ट मटेरियल्स होते हैं, पानी में सीवेज के थ्रू हम इसे, इसे बहा दें तो पानी में जाने वाले जानवर, अ, और गांव देहात में जाना तो देखना औरतें वहाँ पे कपड़ा धोती है, वो सारी चीज़ें क्या होती है, अफेक्ट करती है इससे। Example paper pulp, chemical, textile, medicine as well, and dyeing, petroleum refineries, tanneries and electroplating, uh, plating industries that let out dyes, acids, detergents, fertilizers, plastic rubbers, etcetera into water bodies. इन सारी चीज़ों को अगर हम पानी में बहाएंगे तो इससे हमारा वहाँ पे पानी, वाटर, रिवर, पॉन्ड्स, लेक्स, ये सारी चीज़ें क्या होगी, बर्बाद होगी, अफेक्ट करेगी। जैसे fly ash, phosphogypsum, iron, steel slags are the major solid waste in India. ये major solid waste in India में है जो हम पानी में बहाते हैं, जिसके कारण हमारा environment through water pollution affect होता है। तो ये समझ आया होगा वाटर पॉल्यूशन का।
वाटर पॉल्यूशन से भी हम अफेक्ट होते हैं। थर्मल पॉल्यूशन से कैसे अफेक्ट होते हैं? तो occurs when hot water from factories and thermal plants in drain is drained into rivers and ponds before cooling. बिना ठंडा किए हुए जो ये हॉट वाटर्स वगैरह जो फैक्ट्रीज से आते हैं उन्हें हम पानी में बहा देते हैं, उसके कारण भी क्या होता है, हम हमारा इन्वायरमेंट अफेक्ट करता है। बिना ठंडा किए हुए ये जो हॉट वाटर्स है बिफोर कूलिंग, इनको अगर हम पानी में बहाते हैं तो इससे भी इफेक्ट, ये भी इफेक्ट होता है, पड़ता है इससे। Waste from nuclear power plants, nuclear and weapon production facilities causes cancers, birth defects and miscarriages. ये सारी चीज़ें होती हैं जब हम ये हॉट वाटर को फैक्ट्री से यानी कि थर्मल प्लांट्स को हम ऐसी बिना ठंडा किए हुए ड्रेन कर दे वाटर में, पानी में, तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें होंगी जिसके कारण मिसकैरेज होगा, बर्थ डिफेक्ट्स होगा, कैंसर्स होगा और ये बहुत ही सीवियर प्रॉब्लम है। Dumping of waste, especially, especially glass, harmful chemicals, industrial effluents, packaging, salt, garbage renders the soil useless. ये सारी चीज़ों को भी अगर हम करेंगे जिसके कारण क्या होता है, हमारा एनवायरनमेंट का डिग्रेडेशन होगा। ये जो रेन वाटर परकोलेट्स होता है, इसको अगर हम क्या करेंगे, to the soil carrying to the pollutants to the ground, इसको हम अगर ज़मीन में बाहर फेंक देंगे and it ground water also gets contaminated, इसके कारण ग्राउंड वाटर क्या होगा, कॉन्टेमिनेट होगा, जिसके कारण फिर से क्या होगा, एक प्रॉब्लम होगा। ये सब डिस्ट्रक्शन का काम करता है। नॉइस पॉल्यूशन क्या है? अब जैसे एयर, वाटर, लैंड है, वैसे ही क्या है, नॉइस पॉल्यूशन भी है। लैंड में तो हमें वो सब समझ में आया कैसे हम जब थर्मल पावर प्लांट्स वगैरह करते हैं, ज़मीन पे रहने वाले उन सारी चीज़ों को ऐसे ही हम बर्बाद फेंकते रहे तो उससे भी हमारे प्रॉब्लम हो सकती है। अब नॉइस पॉल्यूशन में क्या होता है कि ये सिर्फ इरिटेशन या एंगर ही काउज नहीं कर सकता है, ये सुनने की भी क्षमता को क्या कर सकता है, ख़त्म कर सकता है। Increased heart rate, heart rate increase कर सकता है, as well as blood pressure, among other sociological effects. ये सारी चीज़ें हमें दिखने को मिलती है नॉइज़ पॉल्यूशन के कारण। जब तेज़ आवाज़ रहती है, लाउड साउंड रहता है, उसके कारण हमारा ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, हार्ट रेट क्या हो जाता है, ये जो हार्ट बीट करना फास्ट कर जाता है, हमारा जो हियरिंग इम्पेयरमेंट है, सुनने की जो शक्ति है वो भी थोड़ी कम होने लगती है या खराब हो जाती है, हमारे अंदर का डैमेज कर देता part. Unwanted sounds is an irritant and source of stress. इसके अनवांटेड साउंड, लाउड साउंड अगर हम सुने तो उसके कारण हमें स्ट्रेस हो सकता है। ये सारी चीज़ें हमें प्रॉब्लम फेस करने को मिल सकती है, इरिटेशन होने लगता है। इंडस्ट्रियल एंड कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़, अब ये जो नॉइज़ पॉल्यूशन है ये कहाँ से आती है? जब हम तेज़ आवाज़ में गाना सुने, ट्रैफिक में P P P P P P एक ही साथ सारी गाड़ी करने लगे, इंडस्ट्रीज़ में मशीन्स काम करें, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ में ये जो मशीनरी, फैक्ट्री इक्विपमेंट्स होता है, जनरेटर्स, Saw the pneumatic and electric drills, drill machine जो होता है, also make a lot of noise. ये सारी चीज़ें बहुत तेज़ आवाज़ करती हैं, जिसके कारण सबसे ज़्यादा क्या होता है, नॉइज़ पॉल्यूशन होता है। ये सारी चीज़ें क्या करती है, Industrial Pollution है। यही चार Industrial Pollution है जो सीवियर यानी कि बहुत गंदे तरीके से हमारे एनवायरमेंटल को, एनवायरनमेंट को डिग्रेडेट करती है, ठीक है। इसी के कारण एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन होता है और ये बहुत ही भयानक होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम कैसे, अ, सेव कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को, ये पढ़ेंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep learning, keep smiling, have a great day. Thank you so much.